हेलो, सभी को जोहार। आज का वीडियो में फिर से हम लोग देखेंगे परसेंटेज का, ये वीडियो नंबर आठ होगा, यानी कि वीडियो नंबर आठ होगा परसेंटेज का। और ये इस सीरीज का, यानी कि RAILWAY एग्जाम का जो RAILWAY गणित का जो सीरीज चल रहा था उसका ये पंद्रह नंबर सीरीज होगा, ठीक है ना। हमने स्टडी किया था इससे पहले, यानी कि चौदह नंबर <clears throat> चौदह नंबर जो सीरीज था, वीडियो था, उसमें हमने स्टडी किया था एक से लेकर कहाँ तक, एक सौ बीस तक के सारे सवाल। आज हम लोग देखेंगे एक सौ इक्कीस से शुरू करके एक सौ पैंतीस तक, यानी कि पंद्रह क्वेश्चन इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए हम शुरू करते हैं। जैसे ये है हमारे पास सवाल, क्या लिखा है, बोला मार्टिन ने दृष्टिबाधित लोगों के लिए काम करने वाली संस्था को अपने वेतन का तेरह परसेंट, अनाथालय को अपने वेतन का बारह परसेंट, शारीरिक रूप से विकलांग लोगों के लिए, यानी कि यहाँ पे तेरह परसेंट है, यहाँ बारह परसेंट है, और बोला <clears throat> यहाँ चौदह परसेंट होगा, फिर सोलह परसेंट है, यही सब है। यानी कि इनको जोड़ते हैं, पता करते हैं कि ये टोटल कितना हो रहा है, कितना खर्चा कर रहा है पता करेंगे। तेरह है, बारह है, चौदह है और सोलह है, दस पाँच पंद्रह, और यहाँ पे आ जाएगा पचपन, यानी कि पचपन परसेंट जो है वो खर्चा कर रहा है, दान दक्षिणा कर रहा है। तो उनके पास बचा कितना, तो आप बोलेंगे सर पैंतालीस परसेंट बचा है। ये जो पैंतालीस परसेंट बचा है इसी का मान उनके पास गिवन है बयालीस हजार सात सौ पचास के रूप में। और हमें बोला <clears throat> अनाथालय को दान दी गई राशि कितनी है, तो अनाथालय को कितना दिया गया था देखे जरा, बारह परसेंट। तो हम बारह परसेंट बराबर ठप्पा लगा देंगे, बारह परसेंट बराबर हम क्या लगाएंगे, ठप्पा लगाएंगे। बस इतना ही करना था हमारे पास, इतना ही करने का चीज है और कुछ नहीं। काट सकते हैं आप, चाहे तो इसको काटिए, चार तीन बार में, पंद्रह तीन बार में, पंद्रह का भाग कीजिए ये, या फिर आप छोटा छोटा कीजिए, पाँच से भाग कीजिए, जो आपकी मर्जी है। पंद्रह से भी कर सकते हैं, पंद्रह कितना, तो आप नहीं तो तीन से ही काट दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। तीन से काटिए, पाँच से काटिए, आपकी मर्जी है, पाँच से काटिए। तो यहाँ पे मैं तीन लिखा, पाँच से मैंने काटा, पाँच अट्ठे चालीस बचा दो, पाँच पाँचे पच्चीस बचा दो, पाँच पाँचे पच्चीस, बस खत्म। तीन से काटेंगे, तीन दुगने छः, दो बचा, तीन अट्ठे चौबीस, एक बचा, तीन पाँचे पंद्रह, जीरो बचा, हो गया खत्म। चार से गुना करेंगे, चार जीरो चार, चार पाँचे दो।
बचा और चार अट्टे बत्तीस और दो चौंतीस, हासिल हमारे पास क्या बचा? अच्छा सब में चार दिया है, तीन, तो चार दुगने आठ और तीन ग्यारह, यही हमारे पास आंसर है। यानी कि ऑप्शन नंबर हमें दिखाई दे रहा है सी नंबर। कितना नंबर? सी नंबर। ठीक है, ऐसे हमें काटना है और कुछ भी नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तलाश में चलते हैं और यहाँ पे भी कहीं ना कहीं इसी तरह के सवाल दिखाई दे रहा है। क्या बोला? एक व्यक्ति की मासिक आय पचास पचास हजार रुपया है, इसका 25% कार पर, शेष आय का 30% घरेलू खर्चों पर और उसके बाद शेष का जो 10% मनोरंजन पर खर्चा कर रहे हैं, वह अपने आय के शेष भाग का बचत करता है। तो बोला आंकड़ों को सभी बारह महीने के लिए समान मानते हुए वह व्यक्ति प्रति वर्ष कितनी बचत करती है बताइए। डायरेक्ट एक लाइन के क्वेश्चन है, ज्यादा कुछ नहीं करना। पचास हजार रुपया था, पहली बार वो खर्चा किया कितना पच्चीस, तो बचाया था पचहत्तर। अगले बार वो खर्चा करेगा तीस तो बचाएगा सत्तर। अगले बार वो खर्चा करेगा दस परसेंट तो बचाएगा नब्बे। लास्ट में यही बच रहा है और कुछ नहीं, ठीक है ना। लेकिन ये मासिक बचत है, हमें तो सालाना पता करना है, सालाना, ठीक है। तो कोई बात नहीं, सालाना पता करना है तो हमें बाद में बारह से गुना कर देना है, और क्या, बारह से बाद में गुना कर देंगे, कोई टेंशन नहीं है। तो काटिए, दो जीरो दो जीरो उड़ा दिया, दो जीरो दो जीरो उड़ा दिया, यहाँ दो जीरो दो जीरो हमने उड़ा दिया, तो पाँच गुना पचहत्तर गुना सात गुना आपके पास नौ आया, हो गया। आप इसी को गुना कर दीजिएगा और आपके पास आंसर होगा, लेकिन आंसर अभी नहीं होगा क्योंकि हमें बोला है कि बारह महीनों के लिए समान मानते हुए वो व्यक्ति प्रतिवर्ष कितनी बचत करता है, यानी कि एक माह में इतना बचत करेगा गुना करने पर। तो क्या हो जाएगा, गुना कर देते हैं दोस्त, गुना कर देते हैं तो पाँच पाँचे पच्चीस हो गया, पाँच सत्ते पैंतीस हो गया, पैंतीस और दो सैंतीस, गुना करेंगे सात से तो सात पाँचे पैंतीस, तीन बचा सात सत्ते उनचास, बावन, दो बचा पाँच आया, सात तिया इक्कीस और पाँच पच्चीस, नौ से गुना करेंगे नौ पाँचे पैंतालीस, बचा कितना चार, नौ दुगने अट्ठारह चार बाईस, बचा कितना।
है ना, नौ दुगना अट्ठारह बचा चार, दो बचा, तो नौ पाँचे पैंतालीस और दो सैंतालीस में सात हमारे पास चार बचा, नौ दुगना अट्ठारह और चार बाईस, यानी कि ये आ गया कब का, तो बोले सर एक महीने का। एक महीने का है तो बारह महीने से गुना करना होगा, बारह महीने से गुना करेंगे जैसे, तो बारह महीने से हम जैसे गुना करेंगे तो बारह पाँचे साठ में जीरो हासिल रहा छः, बारह दुगने चौबीस और छः तीस में हासिल रहा तीन, बारह सत्ते चौरासी और तीन सत्तासी, सत्तासी में सात बचा आठ, बारह दुगने चौबीस और आठ बत्तीस और बचा तीन, बारह दुगने चौबीस और तीन बताओ, चौबीस और तीन कहाँ गलती कर दिए, बारह दुगने चौबीस और उधर तीन, कहीं तो कहीं गलती कर दी हमने। ठीक तो हमने लिखा था सात, कहाँ तो गलती की है, क्या किया हमने, पाँच सात पैंतीस हमारे पास दिखा, इतना दिखा और इंटू में नौ दिखा। अच्छा नौ पाँचे पैंतालीस बचा चार, नौ सत्ते तिरसठ और चार सड़सठ, और इंटू कर देना है पैंतीस से, यानी कि पैंतीस से इंटू करेंगे तो पाँच से पहले इंटू कर देते हैं, पाँच पाँचे पच्चीस बचा दो, पाँच सत्ते पैंतीस, सैंतीस बचा तीन, पाँच छः तीस तैंतीस, एक घर छोड़ो, तीन पाँचे पंद्रह में पाँच हासिल रहा हमारे पास कितना एक, तीन सत्ते इक्कीस, बाईस हासिल रहा दो, तीन छः अट्ठारह बीस, यानी कि पाँच आया, यानी कि दो आया, यानी कि छः आया, यानी कि तीन आया, यानी कि दो आया। अच्छा इसी को गुना करना होगा बारह से, बारह पाँचे साठ, जीरो हासिल रहा छः, बारह दुगने चौबीस और छः तीस हासिल रहा तीन, बारह छः बहत्तर और तीन, पचहत्तर में पाँच हासिल रहा सात, बारह या छत्तीस और छः तैतालीस बचा चार, बारह दुगने चौबीस और चार अट्ठाईस। यही हमारे पास आंसर है, यानी कि हमारे पास आंसर कौन सा है, अट्ठाईस पैंतीस और जीरो जीरो, अट्ठाईस पैंतीस और जीरो जीरो, सी नंबर ऑप्शन, यही हमारे पास आंसर है, यही हमारे पास आंसर है। ठीक है ना, उम्मीद करता हूं आप समझ रहे हो। चलिए आगे का बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन को भी एक बार देख लो, ये तो बहुत सस्ता होगा, थोड़ा सा कैलकुलेटिव था पहले वाला और कुछ नहीं। देख लीजिए क्या बोलना चाहता है, एक बार बढ़िया से देख लीजिए।
जब एक पत्रिका का मूल्य में 10% घटाया गया तो उसकी बिक्री में 30% की वृद्धि हो गई, तो कुल राजस्व बताइए। देखिए बाबू, बाबू ये जो रेट है, मूल्य है, वो मूल्य में कितना परसेंट, 10% घटाया गया। इसका मतलब एक बटा दस होता है दस परसेंट मतलब, तो 10 पहले था दाम, तो अब 9 टका रह गया। उसके चक्कर में बिक्री में 30% इजाफा हुआ। ए बाबू, इजाफा का मतलब होता है जो मात्रा बिक्री वाला का था, यानी कि जैसे 5 किलो, 6 किलो, 8 किलो, 5 लीटर, 10 लीटर जो भी है, या फिर 25 हिस्सा, 25 पत्रिका, 20 पत्रिका, ऐसा है ना, उसमें 30% इजाफा हुआ। मतलब क्वांटिटी का बात बोल रहा है। 30% मतलब 3/10, यानी कि पहले 10 ठो सामान या 10 ठो पत्रिका फेंका जाता था, तो अब 13 ठो फेंका जाएगा, बस हो गया। हमें बोला राजस्व में क्या हुआ है प्लीज बताइए। इधर गुना करेंगे और इधर गुना करेंगे, है ना। 10 रुपया करके 10 ठो पहले बेच रहा था तो 100 टका में बेच रहा था, अभी 9 में बेच रहा है, क्या में 9, तो 9 में बेच रहा है तो अब हो जाएगा 7 और ये हो जाएगा 1 1, यानी कि 117 हुआ। तो कितना वृद्धि हुआ, 17। कहां से हुआ, 100 से। क्या में हुआ, प्रतिशत में कितना हुआ, तो आप बोलेंगे 17% हुआ। इसी को एबी रूल से भी लोग बनाते हैं। 10% घटा है और 30% बढ़ा है, प्लस माइनस माइनस है, ऊपर दोनों गुना है और बटा 100 लिखा जाता है। जीरो जीरो काट देंगे तो यहाँ होएगा माइनस बीस कि प्लस बीस, प्लस बीस होगा और माइनस तीन होएगा, यानी कि देखा जाए तो 17 आ रहा है प्लस में, और प्लस का मतलब वृद्धि कहाँ पे, बी नंबर आंसर, ठीक है ना। उम्मीद करता हूँ आप समझ रहे हो। बाबू कोड़ा को जहाँ तिना गे पठुआ को मेना पेया, जहाँ तिना गे मेना पेया आपे लाइक शेयर ताबन पे, ठीक गया। और जहाना क्वेश्चन रे बापे बुझाओ या लई पे हाँ कमेंट सेक्शन रे। चलो आगे बढ़ता हूँ। चीनी के कीमत 10% कम कर दी गई, उतने पैसे में कितने क्विंटल चीनी खरीदा जा सकती है, खरीदी जा सकती है जो ऊंचे दाम पर 18 क्विंटल चीनी खरीदने के लिए पर्याप्त थी। देखा, ऐसे बोल दिया। कितना सुंदर सवाल है, कुछ भी नहीं है, छोटा सा सवाल है। बोला चीनी का कीमत 10% कम कर दिया गया, उतने पैसे में कितना क्विंटल खरीदे जा सकती है या खरीदी जा सकती है जो ऊंचे दाम पर 18 क्विंटल चीनी खरीदने के लिए पर्याप्त थी। बस खत्म हो गया दोस्त, कुछ भी नहीं था। डायरेक्ट भी लिख सकते हो, नहीं तो ऐसे दिखाना चाहता हूँ। 10% का मतलब एक बटा दस, एक बटा दस मतलब पहले 10 रुपया दाम था तो अब 9 टका दाम होगा। पहले 10 में कितना खरीदा जा सकता था, इतना, तो इसमें कितना खरीदा जा पाएगा, यानी कि 10 रुपया में इतना खरीदा जा रहा था तो अब कितना खरीदा जाएगा, ऐसे बोल जा रहा है, ऐसे बोला जा रहा है।
है ना। <clears throat> ऐसे बोला जा रहा है, तो समझिए क्या बोलना चाहता है, सुनिए। ये आपका रेट था, ये आपका रेट था। हमें बोला उतने पैसे में कितने क्विंटल चीनी खरीदी जा सकती है, जो ऊंचे दाम पर 18 क्विंटल चीनी खरीदने के लिए पर्याप्त थी। जब ऐसा होता है ना तो क्वांटिटी बदल जाती है, बदल जाती है का मतलब ऐसे बदलाव की तरफ आता है और कुछ नहीं। ये वाला इधर आ जाता है दोस्त, ये वाला इधर आ जाता है, तभी तो दाम सेम रहेगा। दस नौ दस नौ नब्बे टका, नौ दस नब्बे टका, यानी कि नब्बे टका नब्बे टका समान हो जाएगी। उतने पैसे में बोला, इसका मतलब उतना ही पैसे में वो खरीदना चाहते हैं। तो ये वाला पहले का क्वांटिटी है, ये वाला बाद का, तो ये जो नौ है उसी का मान दिया अट्ठारह, तो नौ का मान अट्ठारह किलो है, किलो या क्विंटल लिखा होगा, क्विंटल है ना, हाँ क्विंटल लिखा है। तो दस का मान क्या होगा, बीस, यानी कि बीस क्विंटल आएगा। और क्या, यही हमारे पास आंसर है और कुछ भी नहीं। ठीक है, कोई दुख है जीवन में? नहीं। नेक्स्ट कहानी की तरफ चलता हूं। जैसे नेक्स्ट है ये, इसमें भी उसी तरह का है, कोई लफड़ा नहीं है। प्रति किलो गेहूं की कीमत 25% की कमी के कारण जॉन 600 रुपया में 5 किलो चीनी अधिक खरीद पाता है। ऐसे सवाल बहुत फेमस सवाल है, यहाँ तक कि RAILWAY में भी यही सवाल पूछे जाते थे। 25% उसका कीमत पर क्या किया गया है, कमी। इसका मतलब एक बटा चार कमी, एक बटा चार मतलब पहले रेट था चार टका तो अब एक टका कम होगा। ऐसा जब ऐसा होता है तो याद रखना ये वाला रेशियो को क्वांटिटी में बदलने के लिए बदल दिया जाता है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है, यानी कि ये तीन इस साइड आ जाता है और चार इस साइड आएगा, ये क्वांटिटी बन जाएगा। हमें सवाल में बोला कि पहले तीन किलो ले रहा था तो अब चार किलो ले रहा है, तो पहले से कितना ज्यादा ले रहा है, एक, लेकिन क्वेश्चन बोला नहीं पांच किलो ज्यादा ले रहा हूं। वो देखिए पांच किलो, इसका मतलब एक का मान पांच किलो। और हमें बोला प्लीज प्रति किलो गेहूं का मूल मूल्य बताइए। मूल मतलब शुरुआत वाला मूल्य, इधर वाला मूल्य, इधर इधर इधर। तो पहले कितना किलो खरीद पा रहा था, तीन पांच पंद्रह किलो, यानी कि पंद्रह किलो खरीद पाते थे और कितना रुपया में खरीद पाते थे, छह सौ रुपया में। तो छह सौ रुपया में पंद्रह किलो खरीद पाना मतलब दर क्या था, तो आप बोलेंगे सर पंद्रह चौके चालीस, और यही आपके पास आंसर है चालीस रुपया प्रति किलो। बस खत्म, और कुछ नहीं करना था। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन में किस तरह के बातें कर दिया है एक बार देख लो आप। गेहूं की कीमत में 20% की कमी करने पर चार किलो अधिक, सेम सवाल है, होमवर्क में आपको दे दिया।
होमवर्क आपको दे दिया, कमेंट सेक्शन में आप क्या कर लीजिए, कमेंट कर दीजिए। चलो आगे बढ़ता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी शायद ऐसे होएगा, बिल्कुल ऐसे ही है, एकदम सेम, लेकिन यहाँ प्रति दर्जन बोला है, कोई लफड़ा नहीं, प्रति दर्जन लिखा है तो कोई लफड़ा नहीं। बोला 20% की कमी करने के बाद खरीदार 50 रुपये में एक दर्जन अधिक खरीद पाएगा। 20% कमी का मतलब एक बटा पाँच कमी, मतलब पहले पाँच किलो पाँच रुपया करके दाम था तो अब 4 किलो, ये था दर। क्वांटिटी में क्या होएगा, तो बोले सर पहले 4 किलो ले पाता था तो पहले 5 रुपया का लेता था तो अब 4 किलो, आप पहले 4 किलो लेता था तो अब पाँच पाँच किलो खरीदेगा। ये क्वांटिटी है, मात्रा है, है ना, मात्रा है, वस्तुओं की संख्या है। तो बोलेंगे पहले से कितना ज्यादा खरीद पाता है, एक, लेकिन वहां बोला नहीं एक दर्जन ज्यादा खरीद पाता था। एक दर्जन का मतलब एक दर्जन, एक दर्जन ही रहने दीजिए ना, क्या दिक्कत है, बारह मत लिखिए। तो एक का मन एक दर्जन, तो शुरुआत में 4 दर्जन खरीदा होगा तब, तो 4 दर्जन शुरुआत में खरीदते थे। अगर खरीदते थे 4 दर्जन तो हमें बोला प्रति दर्जन आमों की घटी हुई कीमत, इसका मतलब बाद वाला चाहिए, ये वाला नहीं, ए वाला का मान तो ढूंढना है, 5 बराबर ढूंढना है, ये नहीं। ठीक है, तो 5, इसका मतलब 5 दर्जन अब खरीद पा रहे हैं वो, तो 5 दर्जन खरीद रहे हैं, लेकिन कितना रुपया में, 5 दर्जन 50 रुपया में खरीद रहे हैं, इसका मतलब 10 रुपया दर्जन होगा, 10 रुपया प्रति दर्जन होगा, और क्या, यही आपके पास आंसर है। ऑप्शन नंबर कौन सा है, ऐसा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ता हूं, नेक्स्ट कहानी की तरफ चलता हूं और हल्का सा बदलाव की तरफ दिखाई देगा हमें, बदलाव की तरफ हमें दिखाई दे रहा है। क्या बोला एक बार पढ़ लीजिए, एक सौ अट्ठाईस नंबर सवाल देखिए। 128 नंबर सवाल में क्या कहना चाहता है एक बार आप पढ़ लीजिए। बोलता है विकास अपने वेतन का 80% खर्चा करता है, उसके वेतन में 25% की इंक्रीमेंट होती है, उसके खर्चा में 15% की इंक्रीमेंट, तो उसकी बचत में कितना प्रतिशत की वृद्धि होगी। देखो ऐसे सवाल लोग तो बहुत तरीके से बनाता है, मैं ऐसा बनाऊंगा। ये जो 80% उसने क्या किया, खर्चा किया, मतलब चार बटा पाँच खर्चा किया, यानी कि उसका अगर आय 5 रुपया है तो उसने 4 टका खर्चा किया, तो 1 टका जरूर बचाया होगा, बस खत्म। ये जो खर्चा है उस खर्चा में वो 15% वृद्धि करेगा तो 15 प्लस 15 से गुना कर दोगे। वो जो आय है, वेतन है, उसमें 25% वृद्धि करेगा तो प्लस 25 से गुना करेंगे।
और बोला उसके बचत में प्रतिशत वृद्धि क्या होगा, प्लीज बताओ। बस खत्म। तो चार पंद्रह साठ होगा, एक्स होगा, और यहाँ हो जाएगा पाँच पंद्रह एक सौ पच्चीस होगा, पाँच पच्चीस एक सौ पच्चीस। तो एक्स का मान कितने होएगा? तो आप बोलेंगे सर चालीस यानी कि पैंतालीस, यानी कि एक्स का मान प्लस में आया, इसका मतलब वृद्धि हुआ है। अच्छा कहाँ गलती कर दी है, इधर है चालीस और इधर है पच्चीस। अच्छा इसको घटाओगे का? बचत में कितना, चार पंद्रह साठ, पाँच पच्चीस से एक सौ पच्चीस, तो माइनस कर दो आप। एक सौ पच्चीस में से आप साठ को माइनस करोगे तो ये पाँच होएगा और ये छः होएगा और हमारे पास पैंसठ होएगा। और ये पैंसठ कौन सा है, यहाँ है। उम्मीद करता हूँ आप समझ रहे हो। कुछ भी नहीं है, एकदम एक लाइन के क्वेश्चन होते हैं और कुछ नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तलाश में जाता हूँ और शायद यहाँ पे भी ऐसे ही बातें करके रखा है। पेट्रोल के मूल्य बावन परसेंट की वृद्धि होती है तो इसके खपत में कितना प्रतिशत कमी करेंगे ताकि उसके खर्च में सिर्फ चौदह परसेंट का क्या हो जाए, वृद्धि हो जाए। बहुत सारे सवाल हमने ऐसा किया है फाउंडेशन बैच में, एक एक टाइप के सवाल, ये जो सवाल जितने भी दिखते हैं ना वो सारे हम लोग फाउंडेशन बैच में भी पढ़े हैं। जो बच्चे हमारा फाउंडेशन बैच में पढ़ा है दोस्त, आपको ये सब समझ में आ रहा होगा क्योंकि आपके नोट्स चले, आप नोट्स में देखो, आप आपका फाउंडेशन बैच में जो क्वेश्चंस आपको दिए गए थे, जो सॉल्व करके दिए गए थे, आपको ये जरूर मिलेंगे परसेंटेज का चैप्टर से। ऐसा मत बोलना कि ऐसे सवाल नहीं था। हाँ, थोड़ा सा भाषा में बदलाव होती है तो बच्चे जो है डगमगा जाते हैं। तो ओना डगमगाव रेना दरकार गे बांग कना, चेदा से आपे दो नोंकान क्वेश्चन पे बनाव अका कई दरा मेहनत आपे एनखान आबो हो आबो सावता रिनिज हड़ को हो जेते को पे बड़ाय दड़ेया, माने चेत दड़ेया आपे, चेदा से आबो नोवा रेगे बन कमजोर गया है से। तो चलिए, कुछ नहीं था, बोलना चाहता है क्या और क्या कहना चाहता है वो देखिए। मान लीजिए सौ रुपया था पेट्रोल का कीमत, शुरुआत में सौ रुपया था, उसने कहा कि मैं बावन परसेंट वृद्धि कर रहा हूं, इसका मतलब अब एक सौ बावन हो जाएगा कीमत, एक सौ बावन रुपया करके कीमत हो जाएगा। सवाल में बोला कि उसके खपत में कितना प्रतिशत की कमी करना, खपत का मतलब होता है खर्चा करना, खर्चा का मतलब होता है कंज्यूम करना, मतलब कितना आप उस पेट्रोल को यूज कर रहे हो, ताकि उस पर होने वाला जो खर्चा है वो सिर्फ बारह परसेंट ही वृद्धि हो, सिर्फ बारह सॉरी चौदह परसेंट वृद्धि हो। इसका मतलब चौदह परसेंट वृद्धि मतलब एक सौ चौदह हो जाएगा। तो बाबू इसका मतलब यहाँ से यहाँ कम नहीं करना है, बल्कि यहाँ से यहाँ तक कम करना है। तो कितना कम हो रहा है देखें, तो इसमें से यहाँ कितना कम हो रहा है, तो आप बोलेंगे सर यहाँ आठ, यहाँ दो है तो तीन, यानी कि अड़तीस कम होगा कहाँ से, एक सौ बावन से। और क्या में कम होना चाहिए, प्रतिशत में। बस खत्म। काटा काटी करेंगे दोस्त, आप चाहे तो कितना से काट सकते हो देखो।
कितना से काट सकते हो बता सकते हो? चार से। तो अगर आप चार से काटते हो, इसको चार से आप काटते हो तो चार तिया चार अट्टे बत्तीस और चार तिया पंद्रह, यानी कि चार पच्चीस अंक, यानी कि पच्चीस परसेंट की कमी करनी चाहिए खपत में। अगर पच्चीस परसेंट कमी करेंगे तो उसका खर्च सिर्फ चौदह परसेंट इंक्रीमेंट होगा और कुछ नहीं होगा। आगे बढ़ा जाए, नेक्स्ट क्वेश्चन की तलाश में चलते हैं और इनके बारे में बात करते हैं। ये देख लो, हाँ ये थोड़ा सा अलग क्वेश्चन है, परीक्षा से रिलेटेड है, ये भी आपने देखा होगा। एक छात्र ने आपे सनाम पटुआ नोंकन क्वेश्चन तो पे नेल कात गया बाबू, आपे बापे नेल का ओना हुई गे बांग दाड़ेया। एक छात्र ने किसी परीक्षा में पैंसठ परसेंट अंक प्राप्त किए, परंतु आहारता अंकों से बीस अंक अधिक नहीं बल्कि कम लाए थे। दूसरे छात्र ने उसी परीक्षा में अस्सी परसेंट अंक लाए और वो अर्हता अंकों से अधिक लाया। बाबू आपको मैंने बताया था कोई भी परीक्षा होता है उसमें सारे विद्यार्थियों के लिए विद्यार्थियों के लिए पास मार्क्स जो होता है वो समान होता है। जब पास मार्क्स समान होता है तो एक जन लाया है पैंसठ परसेंट और बेचारा फेल हो गया है बीस अंकों से, तो बीस अंक दे देंगे तो उसका पास मार्क्स बन जाएगा। उसी तरह एक और छात्र है वो अस्सी परसेंट लाया है और वो ज़्यादा लाया है, इसका मतलब उसको घटा देंगे, तब जाके इधर बराबर में आ जाएंगे। इसको इधर लेके जाएंगे तो पंद्रह आ जाएगा और इसको इधर लेके आएंगे तो तीस हो जाएगा। हमें बोला कुल अंक बताइए परीक्षा के, परीक्षा के कुल अंक मतलब पूर्णांक, पूर्णांक का मतलब हंड्रेड परसेंट। तो हमको पंद्रह परसेंट का मान अगर तीन सौ मिल गया, सॉरी तीन सौ नहीं तीस, तो फिर हंड्रेड परसेंट का मान क्या होएगा, तो पंद्रह दुगने दो सौ हमारे पास आ जाएगा। बस खत्म। नेक्स्ट क्वेश्चन की तलाश में हम चलते हैं। आसान क्वेश्चन था, ये भी वही सवाल है, वैसे सवाल है। बोला कि बिमल किसी परीक्षा में छियालीस परसेंट अंक प्राप्त करता है, फिर भी वो दस अंकों से फेल होता है। तो छियालीस परसेंट लेके आया, फेल हुआ बेचारा, तो हम जोड़ देंगे तो पास होगा। एक जन बावन परसेंट अंक प्राप्त किया और फिर वो आठ अंक ज्यादा लाया तो घटा दीजिए, तो ये इधर आएगा तो अट्ठारह होगा और ये इधर आएगा तो छः होगा, यानी कि छः परसेंट का मान दिया। हमें बोला परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए आवश्यक न्यूनतम अंक बता दीजिए। बाबू ये भी ये भी पास अंक ही है और ये भी पास अंक ही है, लेकिन फर्क इतना है कि हमें अंकों में चाहिए, तो ये प्रतिशत में है, ये अंक में है, ये प्रतिशत में है, ये अंक में है, तो इस प्रतिशत को अंक में बदल देंगे और दस जोड़ेंगे, या फिर इस प्रतिशत को अंकों में बदल देंगे और आठ घटाएंगे तभी तो आएगा। तो वही करिए, छः का मान आपको दिया है अट्ठारह, तो छियालीस का मान क्या होएगा, प्रतिशत को अंकों में बदल दिए, छः तीन बार तो तीन छः अट्ठारह।
और तीन चारे तेरह, यानी कि 138 आया, उसमें 10 जोड़ना होगा, तो 10 जोड़ेंगे तो पास मार्क्स आ जाएगा 8, 4 और 1, यानी कि 148 हमारे पास आंसर आ जाएगा। उम्मीद करता हूं आप समझ रहे हो, ठीक है। जहां तिना गे पटुआ बापे बुझाव या ना खान हो लई पे कमेंट सेक्शन रे लाई पे, लाइक पे और बांकान शेयर पे और बांकान डिसलाइक हो पे दाड़ेया। चेदा से जहां बापे बुझाव डिसलाइक पे, डिसलाइक लिखन हो नपायोआ, एनाखान इᱧ होतोᱧ बुझाव ᱧᱟᱢ दाड़ेया बाबू कोड़ा जे आम बाम बुझावेया, गुती कोड़ा कनाम से बाम पढ़ाᱜ कना, है से। तो चलिए देखो, जो बच्चे आप लोग में से नए हैं उनको इस, इस वीडियो का शेयर, हाँ, इस वीडियो का लिंक शेयर कर दीजिए, उन्हें भी थोड़ा सा फायदा हो। आने वाला है बहुत सारे डी ग्रुप में RAILWAY, डी ग्रुप में वैकेंसी और बहुत सारे RAILWAY में वैकेंसीज आने वाले हैं, है ना। अभी तो आपको दिखाई, दिखाई दिया होगा, नोटिफिकेशन आया है इसका, एनटीपीसी का, उसमें भी वैकेंसी है। तो आपको इसी प्रकार के सवाल दिए जाएंगे। हाँ, थोड़ा सा भाषा में परिवर्तन करेंगे, अदरवाइज बिल्कुल नहीं। समझ लीजिए कि 80 से 90% क्वेश्चन हूबहू इसी पैटर्न पे होगा, इसी लेवल पे होंगे और इसी क्या पे होंगे, इसी, इसी आधार पर होंगे, इसी कंसेप्ट पर होंगे। बस डाटा चेंज करेंगे। यहाँ पे, यहाँ जो डाटा है, अंक है, उनको बदल देंगे और आपके पास पूछे जाएंगे। आप 100 बाई 100 ला सकते हो, 100% मार्क्स अटेम्प्ट कर सकते हो, उठा सकते हो, क्या में, मैथ्स में। बाकी जीएस तो आपको पढ़ना चाहिए। चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं आगे की बात, है ना। ये हमारे पास आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करता हूं। ये भी इसी कर, इसी प्रकार के सवाल ही आपको दिखाई दे रहा होगा। क्या बोला सवाल में, जैक को एक परीक्षा में 45% अंक प्राप्त हुए और वह 18 अंकों से अनुत्तीर्ण हो गए। यदि उसने 65% अंक प्राप्त किए होते तो उसे परीक्षा उत्तीर्ण करने के लिए न्यूनतम अंकों से 6 अधिक मिलता। देखो, एक जन 45 लेके आया लेकिन कम लाया, इसलिए 18 हम जोड़ दिया। वो अगर 65 लेके आता तो ज्यादा लाता 6 अंक, बस हो गया। हमें बोला उस परीक्षा में अधिकतम अंक क्या हो सकता था, मतलब पूर्णांक चाहिए। एक काम करो, इसको इधर लेके जाइए, जैसे आपने इधर लेके आया माइनस होगा तो 20 होएगा, इसको इधर लेके आएंगे तो 24 होगा, यानी कि 20 का मान 24 आया, 20% का मान क्या आया 24, 20% का मान 24 आया, तो फिर 100% का मान 5 गुना हो जाएगा, यानी कि 120 हमारे पास आंसर आ जाएगा। ठीक है, उम्मीद करता हूं आप समझ रहे हो। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात हम करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात, जैसे ये वाला।
इसको भी एक बार देख लेते हैं और इसमें क्या कहानी है एक बार सुन लेते हैं। एक चुनाव में केवल दो उम्मीदवार थे, विजय उम्मीद, विजयी उम्मीदवार को कुल मतों के 48% प्राप्त हुए हैं, उसके विरोधी उम्मीदवार को इतना प्राप्त हो गया है जो कुल मतों के इतना के बराबर हैं। तो कुछ मत अमान्य थे, विजयी उम्मीदवार कितने मतों से जीता और अमान्य मतों की संख्या कितनी है। बस इतना ही कहानी है। कितने सुंदर सवाल है, आप इसको देखोगे तो पगला नहीं जाओगे, आप समझोगे तो मजा आ जाएगा जिंदगी में, कोई लफड़ा नहीं है, ठीक है ना, कोई लफड़ा नहीं है, आराम से आप इनको बना सकते हो, कोई लफड़ा नहीं है, ठीक है। तो देखिए कहना क्या चाहता है, कहना ये चाहता है कि टोटल जो होता है बाबू वो हंड्रेड परसेंट होता है, हंड्रेड परसेंट होता है, इसका मतलब एक जन को 48% मिला है, यानी कि हंड्रेड का 48, ये जो हंड्रेड है उसका 48% मिला है, 48 मतलब 48 होएगा और बचेगा कितना, चौंतीस, चौंतीस परसेंट इसका चौंतीस ही होगा। अच्छा, और कुछ अमान्य भी थे, कुछ मत अमान्य, अमान्य भी थे, तो अमान्य कितने थे, तो इनको जोड़ेंगे तो ये दो होएगा और इधर आठ होगा, यानी कि बिरासी परसेंट इन दोनों का हिस्सा हुआ। बिरासी परसेंट हो गया तो शेष कितना बचा, तो आप बोलेंगे सर अट्ठारह परसेंट बचा, अट्ठारह परसेंट वो अमान्य था, कितना था, अमान्य था वो, अमान्य था वो। सवाल में क्या कहना चाहता है सुनिए, हमें इनके बारे में बोल दिया है, बोला जो फेल हुआ है, जो विरोधी उम्मीदवार थे उनको उतना मिला है, यानी कि ये जो चौंतीस है उस चौंतीस का मान दिया हुआ है अड़तालीस, ऐसे मतलब अड़सठ, तो फिर इसका कितना होएगा, तो इससे इसको काट सकते हो दो बार में, तो इसको इसको गुना करेंगे तो दो नौ, दो आटे सोलह हो रहा है और ये नौ हो रहा है और जीरो जीरो हो रहा है, ये हमारे पास आया। <clears throat> हमें क्वेश्चन में क्या बोला, क्वेश्चन में बोला अच्छा कुल मिलाकर वो भी पता कर लेंगे हम, टोटल कितना होगा वो भी पता कर लेंगे, टोटल कितना होगा वो भी हमें पता कर लेना है, लेकिन हमें उससे कोई मतलब नहीं, हमें डिफरेंस भी बोला है, क्या बोला है, डिफरेंस भी। तो दोनों में हार जीत कितना है यहाँ पे, तो ये होगा चार और ये होगा एक, यानी कि चौदह परसेंट हार जीत है। तो चौदह परसेंट का हार जीत का मतलब, तो चौदह दुगने क्या होएगा अट्ठाईस और जीरो जीरो हो गया, क्या आ गया जीरो जीरो। हमें बोला विजयी उम्मीदवार कितने मतों से जीता, और बोला अमान्य मतों की संख्या कितनी थी, तो बड़ी गड़बड़ कर दिया। विजय उम्मीदवार कितने मतों से जीता, विजय वाला तो ये है, लेकिन वो इतना अंक लेके आया, इतना मार्क्स लेके, इतने वोट लेके आया और <clears throat> इतना ज़्यादा लाया उससे। अमान्य भी बोला है सवाल में। अठारह का मान क्या होगा, छत्तीस, अठारह का मान छत्तीस, यानी कि छत्तीस हमारे पास आ गया। कहीं गलती हमने किया है क्या, देखिए चार आया, आठ आठ सोलह चार बीस, हमारे पास बचा कितना, चार चार बीस पाँच, हम्म तीन तीन छः चार, हाँ ठीक तो है। इसका मान दिया है, इसका मान पूछा है, दोनों में हार जीत चाहिए, हार जीत इसी में तो आ रहा है, हार जीत चौदह होगा, इसका मान आ गया इतना। हमें बोला विजयी वाला का बात बता रहा है, कितना मतों से जीता है, कितने मतों से जीता है, कितने मतों से जीता है, अट्ठाईस सौ और तीन हजार। एक मिनट आंसर देख लेता हूँ, कुछ गड़बड़ तो नहीं किया, नहीं, गड़बड़ तो बिल्कुल नहीं किया। <coughs> हम्म हमको टेंशन इस बात का हुआ क्या, ये लोग ना बदमाशी किया है थोड़ा सा। हमारा आंसर तो आ गया, टेंशन वाली बात नहीं है। बदमाशी क्या किया है, यहाँ ऑप्शन आप देखिए और यहाँ देखिए, यहाँ पे बोला विजयी उम्मीदवार कितने मतों से जीता, तो बाबू कितने मतों से जीता, चौदह परसेंट मतों से जीता है, यानी कि अट्ठाईस सौ होना चाहिए, तो पहले अट्ठाईस सौ लिखना चाहिए था। और अमान्य मतों की संख्या चाहिए, अमान्य अठारह परसेंट था जो कि छत्तीस सौ, ये छत्तीस सौ बाद में लिखना चाहिए था, लेकिन वही गलती कर दिया था, इसलिए हमें समझ नहीं आ रहा था। ठीक है, तो यही आपका आंसर होगा, टेंशन वाली बात नहीं है, ए नंबर हमारा आंसर होगा, क्योंकि हमें आंसर तो यहाँ पे वही दिया हुआ है। डी, अच्छा यहाँ पे एक ऑप्शन नहीं है, और ए का, बी का, सी और डी का ऑप्शन नहीं है। हमको लगता है वहाँ पे शायद ऐसा दिया होगा, अट्ठाईस सौ पहले लिखा होगा और छत्तीस सौ बाद में लिखा होगा। ऐसा लिखता तो हमारा आंसर सही मानते हम लोग, क्योंकि पहले जो है वो अंतर मांगा है, ए, कितना जीत, कितना अंतर से जीता है वो मांगा है, तो कितना अंतर से जीता है वो मांगा है, तो वो पहले होना चाहिए था। हमको लगता है डी नंबर ऑप्शन में ये दिखेगा आपको, हो ना। चलिए उम्मीद करता हूँ समझ गए, कोई लफड़ा नहीं है, सीधा सीधा था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम चलते हैं और वो भी उसी तरह के सवाल है। ये सवाल जो है ना अभी 2021 में पूछा है ना, ये आपको ना 2013 और 2012 में भी ऐसे सवाल दिखाई देंगे, पूरा हूबहू आंसर सेम। 9261 मुझे तो पूरा याद है, जब मुझे याद है तो आंसर यही है। क्या करना है, एक लाइन का क्वेश्चन है, कुछ नहीं।
मान लीजिए टोटल वोटों की संख्या या नामांकित वोटों की संख्या एक्स था। बोला सवाल में कि चुनाव में नामांकित मतों में से इतना परसेंट अपना मत डाले हैं, मतलब 75 परसेंट अपना मत डाल दिए। ये जो डाले गए वोट है उस डाले गए वोटों में से ही दो परसेंट अवैध है, इसका मतलब सही कितना वोट है, सही कितना वोट है? तो आप बोलेंगे सर 98 परसेंट सही वोट है। ये जो सही वोट है उसी में से एक जन को हार मिलेगा, एक जन को जीत मिलेगा, लेकिन एक जन को इस सही वोटों का, इस सही वोटों का पचहत्तर परसेंट मिला है, यानी कि इसका पचहत्तर परसेंट मिला है, जो कि किसके बराबर है, नौ हजार एक सौ इकसठ, नौ हजार दो सौ इकसठ के बराबर। इसको काटोगे और आपके पास आंसर आएगा वही वाला सोलह एट जीरो जीरो। उस कोई लफड़ा नहीं है, काटोगे आंसर हो जाएगा। आगे चलो, अब ये लास्ट क्वेश्चन है आज का और इसको भी एक बार देख लेते हैं, हालांकि आसान है, यानी कि 135 नंबर क्वेश्चन है ये। बोला एक चुनाव में वोट देने के लिए देने के हकदार 90 परसेंट लोगों ने अपना मत डाले, डाले गए 80 परसेंट वोट वैध थे, विजेता को 60 परसेंट वैध वोट मिला। यदि इतने वोट से, अच्छा एक जन को इतने वोट मिला है तो वोट देने वाले हकदार लोगों की संख्या क्या थी? इसका मतलब टोटल वोट मान लिया एक्स थी, उसमें से 90 परसेंट वोटों लोगों ने वोट डाला। ओके, ये जो डाला गया वोट है उसका 80 परसेंट वैध था। ओके, वैध था बोला, 80 परसेंट वैध था। ये जो 80 परसेंट वैध था उसी में से एक जन को मिला है कितना, 60 परसेंट, उसी में से मिला है 60 परसेंट। और ये जो मिला है 60 परसेंट उसी के बराबर में ये वाला होगा, इसका मतलब और कुछ नहीं करना भाई। Six four eight zero zero काट देंगे, नौ होगा दस होगा, इधर चार होगा पांच होगा, इधर तीन होगा पांच होगा, हो गया, इधर दो होगा इधर पांच होगा। तो आराम से इसको काट देते हैं। तो आप काटते हैं कैसे से, तो आप चाहे तो छः से काटिए, छः एक के छः जीरो छः आठ अड़तालीस और जीरो जीरो। आप नौ से भी काटिए, नौ बारह एक सौ आठ और जीरो जीरो। इधर हो गया पच्चीस, एक सौ पच्चीस हो जाएगा और गुना में बारह सौ हो जाएगा, यानी कि बारह बारह से इनको गुना करेंगे तो एक सौ पच्चीस बारह से गुना करेंगे तो यहाँ पे अगर एक सौ होता तो बारह है ना, तो गुना करेंगे बारह पाँच साठ जीरो जीरो जीरो, हमारे पास छः आया, बारह दुगने चौबीस और छः जीरो और तीन बचा, बारह एक बारह पंद्रह।
यही हमारे पास आंसर है। कहाँ है वो? तो बोले सर सी नंबर आंसर है, सी नंबर, और कुछ भी नहीं। ठीक है, देखा, यही है पंद्रह ठो क्वेश्चन हमारे पास था। इस वीडियो में बस इतना ही। बाकी जो भी डाउट होता है जिसी किसी भी जगह पे, तो फिर मैं इसको आने वाला वीडियो में शामिल करूंगा और आपको मैं बता दूंगा, एक्सप्लेन कर दूंगा। ठीक है, मैं उम्मीद करता हूं आप में से जितने भी साथी हैं आप लोग वीडियोस जरूर देखते हो, लेकिन लाइक या शेयर या फिर है ना सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो। करो, जो भी नए स्टूडेंट्स हैं, जो भी नए पार्टी लोग हैं, वो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, डिसलाइक करो, कमेंट करो, है ना, फीडबैक कुछ ना कुछ देते रहो। चलिए सभी को धन्यवाद आज के लिए, ठीक है ना। फिर हम लोग देखते हैं नेक्स्ट वीडियो में, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।